Hello friends, JMK Education Tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम इंग्लिश का lesson plan नंबर 24 बनाएंगे। अभी तक हम 23 lesson plan बना चुके हैं। उम्मीद है आप लोगों ने देखे और पसंद किए। यदि नहीं देखे और देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे खोलिए, वहाँ पे आपको इंग्लिश की प्लेलिस्ट मिलेगी। प्लेलिस्ट खोलकर आप प्रीवियस सारे वीडियोस देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले lesson plan का क्रमांक डालना होता है, यानी नंबर डालना होता है कि आपका lesson plan नंबर कौन सा है। तो ये हमारा lesson plan नंबर 24 है। ये आपका जो भी नंबर हो आप वो डालें। उसके बाद इस तरीके से बॉक्स में आपको ब्लैक बोर्ड फिलिंग बनानी होती है, जो आप क्लास में प्रेजेंटेशन कर रहे हैं तब भी बनानी होती है और कॉपी में भी आपको इस तरीके से लिखना होता है। आपको डालना होगा सबसे पहले अपना नाम, name of the pupil teacher, जैसे मैंने अपना नाम लिखा है। फिर आपको लिखना है नेम ऑफ द स्कूल, यानी जहाँ भी आपको practice teaching के लिए भेजा जाएगा उस स्कूल का नाम लिखना है। हो सकता है आपको आपके कॉलेज में ही practice teaching कराई जाए तो कॉलेज का नाम लिखना है। फिर सब्जेक्ट डालना है, तो हमारा सब्जेक्ट इंग्लिश है। और उसके बाद क्लास डालनी है तो क्लास 7th है। डेट जब भी आप प्रेजेंटेशन करें, टाइम 35 या 40 मिनट्स जितने का भी आपका पीरियड लगता हो, पीरियड जिस भी पीरियड में आप पढ़ाएं, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जिस भी पीरियड में आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं वो पीरियड आपको डालना है। और टॉपिक, टॉपिक है हमारा traffic lights. तो ये टॉपिक कब डालते हैं आप? जब आप स्टेटमेंट ऑफ द एम बोलते हैं कि आज हम ये टॉपिक पढ़ेंगे, तब आपको डालना होता है। उससे पहले आप इसको नहीं डालेंगे। यहाँ पे lesson plan में पहला पॉइंट हमारा जनरल एम्स होता है, यानी सामान्य उद्देश्य होता है। हम हिंदी में सामान्य उद्देश्य डालते हैं, इंग्लिश में जनरल एम्स। यहाँ पे 6 जनरल एम्स लिखे हुए हैं। आप इनको कितने भी लिख सकते हैं, 5 भी लिख सकते हैं या 10 भी लिख सकते हैं। इनको एक बार नोट कर लीजिए। हम हर lesson plan में नहीं लिखते हैं, कई बार हम इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं कि आप प्री और बोल देते हैं कि प्रीवियस वीडियो से देखकर लिख लीजिए। यहाँ पे हमने लिखा हुआ है तो आप इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद आता है स्पेसिफिक एम्स, यानी कि आपका जो lesson plan है, जो टॉपिक है उसको आप क्यों पढ़ा रहे हैं। यानी हमारे जनरल एम्स हो गए कि हम English subject क्यों पढ़ा रहे हैं स्टूडेंट्स को, लेकिन हमारे जो स्पेसिफिक एम्स हैं वो है कि हम टॉपिक क्यों पढ़ा रहे हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पे 4 एम्स लिखे हुए हैं। इनको भी हम, जैसा मैंने बताया कि जनरल एम्स आप कितने भी लिख सकते हैं, इनको भी आप कितने भी लिख सकते हैं, 2 भी डाल सकते हैं, 4 भी लिख सकते हैं, जैसे हमने 4 लिखे हुए हैं। उसके बाद आपको लिखना होता है प्रीवियस नॉलेज, कि बच्चों को आपका जो टॉपिक है उसके बारे में पहले से क्या आता है। तो बच्चों को थोड़ा बहुत traffic lights के बारे में नॉलेज है, क्योंकि वो यात्रा करते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो उनको पता है। फिर उसके बाद आपको मटेरियल एड्स डालने होते हैं कि आप कौन-कौन से टीचिंग एड का यूज़ करेंगे।
तो वो यहाँ पे डाल देंगे आप। जैसे जनरल क्लासरूम में जो भी आप यूज़ करते हैं, चॉक डस्टर, आपका पॉइंटर, और आप चाहें तो जो रोलर बोर्ड होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं क्लास वर्क, होमवर्क लिख कर ले जाने के लिए। और चार्ट, अब ट्रैफिक लाइट आप पढ़ाना है तो इससे रिलेटेड ट्रैफिक लाइट से संबंधित आप चार्ट बना कर ले जा सकते हैं। चार्ट आपको आसानी से गूगल करने पर बहुत सारे मिल जाएंगे, आप उनको देखकर बना सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। उसके बाद आता है इंट्रोडक्शन, जो कि आपका बच्चों का जो प्रीवियस नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग आप बच्चों से इंट्रोडक्शन क्वेश्चन पूछते हैं। इसमें आपको serial number, pupil teacher activity और स्टूडेंट एक्टिविटी कॉलम बनाने होते हैं। आप जो क्वेश्चन पूछेंगे वो आपको टीचर एक्टिविटी में लिखना है, जो बच्चे आंसर देंगे वो आपको स्टूडेंट एक्टिविटी में लिखना है। जैसे आप उनसे आप बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि what do you see at the crossing, बच्चे बताएंगे कि कार, साइकिल, क्राउड, ईटीसी और भी चीज़ें जैसा बच्चे बताते जाएं आपको और और करके पूछना है। फिर आप पूछेंगे who control the crowd on the road और क्रॉसिंग, तो बच्चे बताएंगे, तो आपको स्टूडेंट एक्टिविटी में लिखना है। आपको जो भी आप लगता है कि आपके बच्चे आंसर दे पाएंगे वो आंसर आपको यहाँ पे लिखना है। इस तरीके से फॉर क्वेश्चन पूछेंगे। लास्ट क्वेश्चन आपका प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन होता है, जिससे ही आप टॉपिक पे पहुंचते हैं। हो सकता है आपके बच्चे बता भी देते हैं, तो आपको तो भी आपको आप अपने टॉपिक पर पहुंच गए। यदि प्रॉब्लमेटिक है क्वेश्चन तो भी आपको आप अपने स्टेटमेंट ऑफ द एम पर पहुंच गए हैं और आपको यहाँ पे बोलना है कि student today we shall study and enjoy the poem traffic lights. तो यहाँ पे ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपका जो लास्ट क्वेश्चन है वो प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो, या ये भी नहीं है कि ना हो। कई लोग क्वेश्चन करके लिखते हैं कमेंट में कि मैडम इसमें प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन नहीं आना चाहिए, तो ऐसा नहीं है। और सारे आंसर बच्चे दे पाएँ ये भी हो जाता है, लेकिन कई बार बच्चों को उस बारे में नॉलेज नहीं होता है, एकदम नया टॉपिक होता है तो वो उसका आंसर नहीं दे पाते। फिर उसके बाद आता है प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन में आपको क्या करना होता है, कॉलम बनाना होता है, टीचिंग स्टेप या टीचिंग पॉइंट भी बोल सकते हैं, मेथड, किस मेथड से आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, जैसे रीडिंग है, क्वेश्चनिंग है, जो भी तरीके से आप पढ़ा रहे हैं। फिर है pupil teacher activity, student activity और ब्लैक बोर्ड वर्क। ये ज़रूरी नहीं होता है, आप चाहें तो बनाएं या फिर आप ब्लैक बोर्ड का जो भी है काट के उसका प्रारूप बनाकर भी लगा सकते हैं। यहाँ पे आप उनसे कोट सारे शिक्षण बिंदुओं को यानी कि टीचिंग स्टेप को, पॉइंट्स को एक्सप्लेन करेंगे। जो भी आप मेथड होगी यहाँ पे मेथड डालेंगे और जो आप एक्टिविटी करेंगे, जैसे कि आप पोएम को पढ़ रहे हैं, बच्चे सुन रहे हैं, तो वो आपको स्टूडेंट एक्टिविटी में लिखना है।
इसी तरीके से सारे शिक्षण बिंदु आप बच्चों को बताएंगे, जैसे कि एक्सप्लेनेशन ऑफ वर्ड, यानी कि जो आप कठिन शब्द होते हैं उनको आप एक्सप्लेन करते हैं, वर्ड मीनिंग बताते हैं, तो वो आपको बच्चों को बतानी है, तो वो आप ब्लैक बोर्ड पर समझाएंगे। बच्चे क्या करेंगे, उसको नोट करेंगे, सुनेंगे, समझ के नोट करेंगे, तो वो आपको स्टूडेंट एक्टिविटी में लिखना है। आप क्या कर रहे हैं, वर्ड मीनिंग को बता रहे हैं, डिफ़िकल्टी उनकी सॉल्व कर रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पर डालना है। फिर आप एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम, यानी कि आप उसको समझाएंगे पोएम को, और यहाँ पर आप उनको चार्ट दिखा सकते हैं, जैसे इस तरीके से यहाँ पे हमने जो ब्लैक बोर्ड वर्क किया हुआ है, चार्ट पर भी आप बना कर ले जा सकते हैं, ब्लैक बोर्ड पर भी आप ये बना सकते हैं, लेकिन चार्ट पर आप कलर अच्छे से दिखा पाएंगे, तो इसलिए आप चार्ट पर बना कर ले जाएँ तो बहुत अच्छा रहेगा, बच्चे पोएम को अच्छे से समझेंगे। तो यहाँ पे आपको टीचर और स्टूडेंट एक्टिविटी में वो लिखना है। उसके बाद आप उनसे कुछ क्वेश्चन करेंगे, यानी जो भी आपने उनको एक्सप्लेन किया उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बच्चों से पूछेंगे, बच्चे जो भी आंसर देंगे आपको स्टूडेंट एक्टिविटी में लिखना है और ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है, जिसमें और भी बच्चों को वो आंसर आ जाए जिन्हें नहीं आ पा रहा है। फिर उसके बाद बाद आता है क्लास वर्क, यानी आप उनको कुछ क्लास में वर्क करने के लिए देंगे। इसको आप जो रोलर बोर्ड है उस पर लिख कर ले जा सकते हैं। और फिर उसके बाद आता है होमवर्क, इसको भी आप रोलर बोर्ड पर लिख कर ले जा सकते हैं। आपको उनका होमवर्क चेक भी करना है, क्योंकि यदि आप प्रीवियस होमवर्क चेक नहीं करेंगे तो वो नेक्स्ट डे का होमवर्क भी कर कर नहीं लाएंगे। फिर सुपरवाइज़र रिमार्क यानी पर्यवेक्षक टिप्पणी, इसमें आपका जो भी पर्यवेक्षक होगा यानी सुपरवाइज़र होगा वो आपको रिमार्क देंगे कि lesson plan प्लान गुड था, बैड था, और उनके जो सजेशन है कि आप इसको कैसे सुधार सकते हैं, वो सब आपको यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद आता है सिग्नेचर का कॉलम, आपके सिग्नेचर, सुपरवाइज़र के सिग्नेचर यानी प्यूपल टीचर सिग्नेचर और सुपरवाइज़र सिग्नेचर। यहाँ पे lesson plan कंप्लीट होता है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। आप हमसे टेलीग्राम ग्रुप में और फेसबुक ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और वहाँ से भी बेहतर लाभ ले सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।